Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number four. The circumference of the base of a cylinder is 88 centimetre. तो बेस ऑफ अ cylinder जो सर्कुलर होता है उसका सर्कमफ्रेंस दे दिया है। सर्कमफ्रेंस का मतलब पेरीमीटर दे दिया है। कहने का मतलब कि जो ये बेस है, सर्कुलर जो बेस है, ये पूरा उसका लेंथ दे दिया है, पूरा इसका जो है यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो लेंथ है इसका वो दे दिया है 88 सेंटीमीटर, ठीक है, मतलब perimeter of the base. And its height, height दे दिया है 15 सेंटीमीटर। अब पूछ लिया find the volume of the cylinder. अब इस cylinder का volume कितना होगा? देखिए volume निकालने के लिए cylinder का हमको चाहिए रेडियस और हाइट, ठीक है, क्योंकि पाई आर स्क्वायर एच होता है फॉर्मूला, तो रेडियस और हाइट चाहिए। इसमें हाइट मिल गया है बट रेडियस नहीं पता, तो रेडियस को फाइंड करेंगे सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल से। ओके, तो पहले पहले आपको यही फाइंड करना होगा। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे सिंस हमारा दिया हुआ है circumference, circumference of the base, base of the cylinder क्या दिया है, टू पाई आर, राइट। सॉरी, इसको यहाँ मत लिखिए फॉर्मूला, यहाँ पर आप लिख लीजिए जो दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, 88 सेंटीमीटर, राइट। तो इट इम्प्लाइज यहाँ पे आप फॉर्मूला लगा सकते हैं टू पाई आर, मीन्स यही टू पाई आर क्या होता है, फॉर्मूला होता है सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल का, सर्कमफ्रेंस ऑफ ए सर्कल का। तो यहाँ पे हो जाएगा 88 और यहाँ सॉल्व कर लेंगे यहाँ पर तो मिलेगा आपको two into twenty two by seven, क्योंकि कुछ दिया नहीं है पाई की वैल्यू, तो twenty two by seven use करेंगे, इंटू आर, आर की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो यहाँ से हो जाएगा आर इक्वल टू, देखिए यहाँ पे जो भी यहाँ पर डिनोमिनेटर में रहेगा उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 88 में, इंटू सेवन हो जाएगा, अपान जो न्यूमरेटर में रहेगा उसे डिवाइड करेंगे, मतलब कि टू इंटू ट्वेंटी टू। अब यहाँ पर देखिए टू से कटेगा ये, टू फोर जा एट, टू फोर जा एट, और ट्वेंटी टू से कटेगा ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू, और ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर, और ये हो जाएगा सेवन टू जा फोर्टीन, राइट। ये फोर्टीन क्या हो गया, सेंटीमीटर। तो फोर्टीन सेंटीमीटर क्या आ गया, ये आ गया है आपका circum, sorry radius, it's fine, radius आ गया। अब हम निकाल सकते हैं volume, क्योंकि हाइट हमें पता है, तो so volume of the cylinder is equal to होता है pi r square h, right. Pi की वैल्यू रख दीजिए twenty two by seven multiplied by r square means fourteen का square into h means fifteen तो ये हो जाएगा twenty two by seven into fourteen का square means fourteen multiplied by fourteen into ये हो जाएगा फिफ्टीन। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए टू टू जा फोर हो जाएगा ये, टू टू जा four, forty four multiplied by fifteen, fifteen, fourteen fifteen जा कितना होता है, तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी का zero, six carry over, fifteen one जा फिफ्टीन एंड सिक्स ट्वेंटी वन, तो टू हंड्रेड टेन हो जाएगा। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो यहाँ मिलेगा आपको फोर्टी फोर में बस ट्वेंटी वन से कर लीजिए मल्टीप्लाई, तो सॉरी यहाँ पर जो है ट्वेंटी वन से, तो यहाँ वन फोर जा फोर, ठीक है, और ऐसे कर, ऐसे कर लीजिए क्रॉस मल्टीप्लाई, तो फोर वन जा फोर और फोर टू जा एट, एट एंड फोर कितना हो जाएगा ट्वेल्व का टू, वन कैरी ओवर, और फोर टू जा एट और one nine, nine hundred twenty four, तो ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड ट्वेंटी फोर, और ये जो जीरो है वो लगा दीजिए, तो आपका आ जाएगा four thousand two hundred forty centimetre cube. This is the required volume of the cylinder. Thank you so much for watching. Bye.